आप सभी जानते हैं कि हर महीने की शुरुआत जो होती है वो बदलाव के साथ होती है। इस बार भी अक्टूबर महीना जो है वो कई सारे बदलाव के साथ आने जा रहा है। सितंबर माह को समाप्त होने में अब एक दो दिनों का वक्त ही बचा हुआ है और ऐसे में सभी लोगों की ज़िंदगी में नए आने वाले महीने के साथ एक बड़ा बदलाव दिखेगा, जिसका असर आपकी रसोई, आपकी जेब पर पड़ने वाला है। तो किस तरीके से आपकी ज़िंदगी बदलने वाली है वो जान लीजिए। अगर अभी तक आपकी बचत हो रही थी तो क्या उस बचत पर बोझ पड़ेगा? क्या आपकी बचत और ज़्यादा हो पाएगी? इस दिशा में सरकार कुछ काम करने जा रही है? तमाम सवालों के जवाब आपको इस वीडियो को देखकर मिल जाएँगे। LPG सिलेंडर जो हर घर में गृहिणियों के लिए सबसे महत्वपूर्ण हो जाता है, जिसमें छूट की उम्मीद वो करती हैं, जिसमें रियायत की उम्मीद वो करती हैं और हर बार बजट पे महिलाएँ जो हैं वो चाहती हैं कि भाई उनका जो घर का बजट है, उनका जो किचन का बजट है वो बेहतर हो, उसमें उनके लिए कुछ बचत हो जाए। अब जो नियम सामने आ रहे हैं, LPG सिलेंडर के दाम, क्रेडिट कार्ड के नियम समेत पीपीएफ और सुकन्या समृद्धि योजना, ये वो तमाम क्षेत्र हैं जहाँ पर योजना के नियम बदलने जा रहे हैं। पहले बदलाव की अगर बात कर लें तो सबसे पहले LPG की बात करते हैं। LPG सिलेंडर के दामों की बारी अगर आती है तो हर महीने की पहली तारीख को गैस कंपनी नए सिरे से सिलेंडर के दाम जो हैं वो तय कर देती हैं। नए दाम जब तय करती हैं, इस बार भी अक्टूबर महीने की पहली तारीख को दाम अपडेट होंगे। पिछले कुछ महीनों से कॉमर्शियल गैस सिलेंडर के दामों में बदलाव बार बार देख रहे होंगे कि हो रहा था और इस महीने की पहली तारीख को उनचालीस रुपये इसमें बढ़ा दिए गए थे, जिसके बाद दिल्ली में ये सिलेंडर जो है वो तकरीबन सोलह सौ इक्यानवे पचास पैसे जो है तकरीबन एक हज़ार छः सौ इक्यानवे रुपये पचास पैसे के आसपास आ रहा था। मुंबई में यही कीमत जो है वो लोगों को एक हज़ार छः सौ चौवालीस रुपये के तौर पर देनी पड़ रही थी। कोलकाता में एक हज़ार आठ सौ दो रुपये पचास पैसे के दर से लोग एक एक सिलेंडर जो है वो ले रहे थे। चेन्नई में ये कीमत एक हज़ार आठ सौ पचपन रुपये के आसपास थी। और ऐसे देखते जाइए, कमर्शियल गैस सिलेंडर इसी रूप में बिक रहा था। ऐसी संभावना है कि इस बार त्योहार के चलते जनता पर महंगाई का बोझ न डाला जाए, इस वजह से आ, दूसरे नंबर पर आ, जो है इसमें थोड़ी सी कमी करने की बात कही जा रही है कि लोगों को ज़्यादा कीमत उसकी न चुकानी पड़े, लोगों को थोड़ी तो रियायत त्यौहार के वक्त में मिल जाए। वहीं दूसरी जो बदलाव है वो आपको कमर्शियल फ्यूल की बात, जिसमें कंपनियां फ्यूल के लिए इस्तेमाल करती हैं, वहाँ पर नजर आएगी। पहली तारीख को तेल कंपनियां फ्यूल के दाम संशोधित करती हैं, साथ ही साथ सीएनजी और पीएनजी के दाम भी घटते और बढ़ते रहते हैं। तो अब क्या होने वाला है इस महीने? हवाई ईंधन के दामों ने राहत लोगों को दी थी, लेकिन अब जो नया महीना आने वाला है उसमें क्या होगा? तो उम्मीद कीजिए कि ये भी आपके लिए फायदेमंद हो। तीसरा बदलाव क्रेडिट कार्ड के नियम के साथ जुड़ा हुआ है। निजी सेक्टर का सबसे बड़ा जो अपने ग्राहकों के लिए क्रेडिट कार्ड से संबंधित नियम में बदलाव करने जा रहा है वो है एचडीएफसी।
जानकारी ये कहती है कि अब कुछ क्रेडिट कार्ड के लिए रॉयल्टी प्रोग्राम को बदलने की तैयारी जो है की गई है। इस नियम के तहत स्मार्ट बाय जिसे हम जानते हैं कि स्मार्ट बाय प्लेटफॉर्म पर एप्पल प्रोडक्ट के लिए रिवार्ड जो पॉइंट होते हैं, रिवॉर्ड पॉइंट, उनके रिडम्पशंस को एक प्रोडक्ट हर कैलेंडर के हिसाब से कहीं ना कहीं तिमाही तक सीमित कर दिया गया था। चौथे नंबर पर सरकार की सुकन्या समृद्धि योजना है, जिसके नियम में बदलाव के बारे में बात कही जा रही है और नए नियम के तहत एक अक्टूबर से बेटियों के सिर्फ कानूनी जो पेरेंट्स होंगे वही उनके खातों का संचालन कर पाएंगे। अब अगर कानूनी पेरेंट्स अगर वो नहीं है तो फिर उनको दिक्कत हो सकती है, कानूनी पेचीदगियों में वो पड़ सकते हैं। तो आप ऐसे में अगर उनके कानूनी पेरेंट्स नहीं हैं तो इस नियम को जान लीजिए, एक तारीख से पहले इस पे बदलाव को लेकर आप अपनी तरफ से कदम ज़रूर उठा लिए। इस खबर पर क्या है आपकी राय बताइएगा ज़रूर। मैं आपकी होस्ट और दोस्त विभा उपाध्याय।